हेलो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6 माई को होने वाले मंडे नाइटरों के प्रिवीप के वाले में और कुछ कम नहीं भाई यहां पर आठ मैचेस डबली डबली ने कंफर्म कर दिया इसके लावा भाहिंकर सेग्मेंट देखने को मिलेगा किंग बड़े मैचेस हैं बहुत ही बड़े सूपर स्टार्ट के साथ और भी हमें काफी कुछ देखने वाला है पर उससे पहले दोस्तों यार वीडियो को शुरात करें लाइक से तो दोस्तों आपने बैकलेश पीपर देखा और फ्रांस की लाइव ओडियंस के बारे में क्या ही काफी गजब थी ऐसा उन्होंने शो किया जैसे कि उनको डबली वीडिका लास्ट और पहला पेपर यह पर आप बात करें नेक्स रॉप पर नेक्स रॉप पर डबली ने किंग ऑफ दरिंग टूर्णमेंट के मैचे सेट कर दी हैं जो कि हमें फर्स रांड में देखने को मिल सेमर्स की मैज कर सकता है कुछ उसकता है और फिंबळे घंघाल फैफ्रेधे ने को समद्स है पर यह लोग साइनल में जाले पर यह जने के बदfred n की दोस्ते ешने को मिलती है तो हमें पर विए पिक करूंगा साइना बैसलर को फिर मैच है लाइना वलकीरिया वर्सिस आसका के बीच में आसका जो कि है फॉर्मर डबल डबली वोमेंश टैक्टिम चैंपिन्शिप हार चुकी है जेट कार गया व बेयां कब लेर के अगे इस तो आसका कारी सिन के बास दोने के बा मैच है तो बहुत नतालिया भी एक ऐसे सुपरस्टार है काफी एक्सपरस्टार है और यह इसका फॉर्मर इस मैगन मुमेंश रहे चुकी है तो बहुत यह मैच भी दिमाग में चल रहा है उनके साथ होंगे लुडविक काईजर गुंतर के दिमाग में क्या पकर रहा है वह जरू King of the Ring tournament के final match सक जरू जाना चाहेंगे तो सेमस को भी यहाँ पर खामियाज भुगत ना पढ़ सकता है डुल मैकिंटाय यहाँ पर कुछ क्लॉल कर सकते हैं कुछ पंगा कर सकते हैं सेमस के साथ हो सकता है गुंतर यह मैच जीच जाए इसके लाव एक और मैच है रिकोश सारी मैच देखने को मिलेगा और इकोशी भी एक ऐसे सूपर स्टार जीन बहुत पुछ देती है तो यह मैच में तो पिक करना असान नहीं कि कौन जीतने वाला है फिर कोफी किक्स्टन वरसे रे मिस्टीर लास्ट यह चौथा मैच है रह पर यहाँ पर पिक करना कोई असान नहीं है कोफी किंग्स्टन के साथ होंगरिंग साइड पर जरूर जेवेर वूट यहाँ पर हो सकता है आके दिक्कत कर दें कर ली तो यह मैच भी देखना हमें एक अच्छा खासा एक्शन देखने को मिलेगा और इससे की साथ दोस्तों हमें ब्रॉन इस्ट मैं जो कि देखने को मिलेगा और अगर ब्रॉन इस्टोमन को डॉबल डॉबली नहीं ला रही है किंग ओफ दरिंग टूर्णमेंट के लिए तो ब्रॉन इस्टोमन को किस तरह से बुक करने वाले ऐसे सूपरस्टार है उन्हें छोटे सूपरस्टार क्या गयंस तो नहीं रखा जाए तो इसके एलावा हम गर्सेग्मेंट को मिलेगा रोब रोम मेंच च्यामपर्शिप के तरफ से और यहां पर फिर सेग्र भार किय हैं कि अबले इंच वर्सिस ले मॉर्गन की बीच में क्योंकि पिसले आफते ले मॉर्गन निया जैक्स वह रहाया तो उन्हें यहां पर उपाइनल सेग्मेंट देखने को मेलेगा यहां पर वर्ल्ड हईवेज चैंपियन डेमिन प्रीस्ट का और हमने बैकलश पीपर देखा कि डेमिन पी सबसे आगे रहते थे पर भाई अब हो सकता है थोड़े बहुत बदल गए हूं और हमें जैज्जमेंट डेमिन बीवी कुछ किलॉल देखने को मिलेगी कुछ मिस्स कम्मिनिकेशन देखने को मिलेगी जिससे जैज्जमेंट टूटती हुई दिखाई दे सकती है और यहां प मुझे किसी की जरौत नहीं है अब वो अपने आपको अलग ही लेवल का सुपरस्टार मानने लग गए हैं तो भाई अब और भी जादा सेग्मेंट देखने के इंट्रस्टिंग हो गया है भले ही रोम नेक्स नहीं है पर डबल डबली इन सुपरस्टार के साथ बहुत अग